देखकर लग रहा है ना, इसे रेस्टोरेंट से लाया है, पर मेरी हंड्रेड परसेंट गारंटी है जब आप इसे घर पर एक बार बनाएँगे तो बड़े तो क्या, बच्चे भी रेस्टोरेंट जाना भूल जाएँगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ अमिता। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी एकदम शाही सब्जी। इसकी इंग्रेडिएंट बहुत सारे लगते हैं, पर ये सभी इंग्रेडिएंट्स बहुत ही आसानी से घर पर मिल जाते हैं, या फिर इसमें से कुछ इंग्रेडिएंट्स आप घर पर तैयार कर सकते हैं। तो फिर चलिए इसे बनाना स्टार्ट करें। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए आलू। तो यहाँ पर मैं थोड़ा ज़्यादा सब्जी बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पर, और ये मैंने एक किलो आलू लिया है। ये मैंने आ, लाल वाली आलू ली है। बिहार में लाल वाली आलू काफ़ी मिलती है। बस इसे हम पील कर लेंगे। तो सभी को मैं इसी तरह से छील कर तैयार कर लेती हूँ। इसमें कई सारे छेदे हैं, उसे भी हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। तो ये मैंने अच्छे से इसे पील अप कर लिया है। अब इसे हम वही पीलर का इस्तेमाल करेंगे और पीलर के इस्तेमाल से बीच वाला पोर्शन हम खाली कर लेंगे और ये बीच वाला पोर्शन को हम निकाल लेंगे। बहुत ही आसानी से ये निकल जाएगी। तो मैंने एक निकाला है, आपको दूसरा भी निकाल कर दिखा रही हूँ। थोड़ा सा प्रेस कीजिएगा और इसे गोल घुमाते जाइएगा तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगी। तो मैंने सभी आलू को इस तरह से खाली कर लिया है। और अगर आप बड़े वाले आलू का इस्तेमाल कर रहे हैं ना, तो आप उसे दो पार्ट में कट कर लीजिएगा, तब आप उसकी बीच वाली पोर्शन को खाली कीजिएगा। अब मैंने आलूओं को अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है और एक तरफ गैस पर मैंने कढ़ाई रखा है। इसमें कम से कम मैंने छः बड़े चम्मच इसमें ऑयल डाला है और मैंने इसे फ्राई करने के लिए रखा है। सबसे पहले मैं फ्राई कर रही हूँ, पर इसे उबाल कर भी बनती है, तो आप चाहें तो उबाल सकते हैं, पर मैं इसे ढक ढक कर ही पका कर इसे पका लूँगी, आलू अच्छे से पक जाए। तो इसे हम मीडियम फ्लेम पर ढक ढक कर पकाते हुए इसे हम फ्राई कर लेते हैं ताकि चारों तरफ से गोल्डन भी हो जाए और आलू जो है वो अच्छे से पक जाए। तो आप देख सकते हैं जो आलू है हमारा गोल्डन कलर आने लगा है और जो हल्का हल्का सा वाइटिश है उसे मैं थोड़ा सा पलट कर इसे फिर से हल्का सा फ्राई कर ले रही हूँ। और जो आलू अच्छे से पक गया है और गोल्डन कलर आ गया है उसे मैं निकाल लेती हूँ कढ़ाई से बाहर, ऑयल से बाहर। तो इसी तरह से मैंने फ्राई करके सभी आलू को निकाल लिया है और जो बचा हुआ तेल है, उसी में मैं डाल रही हूँ मसालों के लिए। यहाँ पर प्याज तो मैंने यहाँ पर चार प्याज लिया था, जिसे मैंने रफली स्लाइसेस में कट कर लिया है। और साथ में मैं डाल रही हूँ दो इंच अदरक का टुकड़ा और साथ में मैंने 10 से 15 लहसुन की कलियाँ ली है और दो बड़े साइज़ के मैंने इसमें टमाटर लिए हैं। और साथ में मैंने यहाँ पर 10 से 15 काजू लिए हैं। क्योंकि ये शाही सब्ज़ी बन रही है तो शाही सब्ज़ी तो बिना काजू के अधूरी है। इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ तो मैंने इसमें करीबन एक चौथाई चम्मच नमक डाला है और बस इसे हम ढक देंगे और ढक कर प्याज को, टमाटर को और सारे जितने हमने डाले हैं ना, वो अच्छे से गल जाए, अच्छे से पक जाए, तब तक हम इसे ढक ढक कर पका लेंगे। अब चलिए बनाते हैं जो हमारे इस सब्ज़ी को शाही सब्ज़ी बनाता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है 250 ग्राम पनीर। आप चाहें तो घर वाली पनीर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैंने इसे कद्दूकस कर लिया। आप चाहें तो हाथों से भी मैश कर सकते हैं। इसका हम फिलिंग तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने एक छोटा चम्मच साबुत जीरा लिया है, साथ में एक बारीक कटा हुआ प्याज और मैंने इसमें दो हरी मिर्च कट करके डाला है। साथ में मैंने इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाला है। साथ में मैं नमक डाल दे रही हूँ, तो नमक स्वाद के अनुसार डालिएगा। मैंने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच नमक का इस्तेमाल किया है। बस इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारी फीलिंग बनकर रेडी है, जो आलूओं को शाही बना देगा। तो बस इसे हम रखते हैं साइड और हम अपने मसाले चेक कर लेते हैं। प्याज तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, प्याज जो है वो अच्छे से गल गई है और जो टमाटर है ना वो भी गल गया है। तो बस इससे ज़्यादा हम नहीं पकाएंगे, बस प्याज जो है अच्छे से गल जाए और टमाटर लहसुन बस उतना ही हमें पकाना है, नहीं तो जो हमारा सब्जी बनेगा ना वो अच्छा नहीं बनेगा। तो इसे मैं निकाल ली हूँ और निकाल कर इसे ठंडा करके एक मिक्सी के जार में डालेंगे। एकदम गरम-गरम नहीं इसे ग्राइंड करेंगे, इसे हल्का सा ठंडा कर लेंगे। और इसमें थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा। अगर आपको पीसने में लगता है कि बिना पानी का पीस सकता है तो आप बिना पानी का भी इसे ग्राइंड कर सकते हैं। और इसे मैंने ग्राइंड कर लिया है। मैंने इसमें दो से तीन चम्मच के करीब इसमें पानी ऐड किया था और ये हमारी अच्छे से पीस कर रेडी है। तो इन मसालों को रखते हैं साइड। और मैंने गैस पर रखा है एक कढ़ाई और कढ़ाई में मैंने दो से तीन बड़े चम्मच इसमें सरसों का तेल लिया है और साथ में एक छोटा चम्मच जीरा।
और एक बड़ी इलायची, एक मैंने छोटी इलायची ली है और साथ में दो से तीन मैंने लौंग ली है और मैंने यहाँ पर पाँच से छः दाने काली मिर्च के लिए हैं और साथ में एक टुकड़ा मैंने इसमें दालचीनी का लिया है। जब जीरा हमारा अच्छे से तेल में चटक जाएगा तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी जो हमने टमाटर और प्याज का पेस्ट बना कर रखा है, उसे हम डाल लेते हैं। और इस प्याज वाले मसाले को हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर भूनना है जब तक इसमें से अच्छे से ऑयल रिलीज़ ना होने लगे और टमाटर जो है, टमाटर और प्याज अच्छे से पक ना जाए। प्याज के मसालों को हम पकने देते हैं, तब तक चलते हैं आलू में अपनी स्टफिंग तैयार कर लें। तो यहाँ पर मैंने जो आलू को फ्राई करके रखा है, आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा ये फ्राई हुआ है और ये अच्छे से पक भी गया है। आपको अलग से उबालने का इस तरह से आप कीजिएगा तो झंझट नहीं है, नहीं तो आप हल्का सा इसे बॉयल करके भी इस तरह से फिलिंग तैयार कर सकते हैं। और मैंने एक आलू लिया है जिसमें अच्छे से दबा दबा के मैंने भर लिया है और इसे बहुत ज़्यादा प्रेस करके भी नहीं भरिएगा, नहीं तो आलू जो है ना वो फटने लगेगी। तो बस इसे बस अच्छे से भर लेना है और ध्यान रखिएगा, आप आलू को इस तरह से रखिएगा ताकि नीचे से ये निकले ना, तो एक उंगली या हथेली आप नीचे रखे रहिएगा और ऊपर से आलू में पनीर की स्टफिंग कीजिएगा। तो मैंने इसी तरह से सारे आलू में पनीर की स्टफिंग कर ली है। और ये देखिए हमारा मसाला भी है जो अच्छे से पक गया है और हल्का हल्का सा ये ऑयल रिलीज़ होने लगा है। यहाँ पर हम कुछ सूखे मसाले ऐड कर लेते हैं बेसिक सी। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर और साथ में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ कलर के लिए एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और मैंने यहाँ पर एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है तीखे के लिए। और साथ में एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ऐड किया है ताकि हमारी सब्ज़ी का कलर बहुत अच्छा आए। आधा छोटा चम्मच मैंने जीरा पाउडर लिया है, आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर लिया है। साथ में नमक स्वाद के अनुसार डाल लेंगे और इसे हमें अच्छे से भून लेना है और इसे भी हम दो मिनट के करीब भून लेंगे ताकि इसमें से ऑयल भी अच्छे से रिलीज़ होने लगे और जो हमारे मसाले हैं ना वो भी अच्छे से पक सके। तो बस थोड़ी देर के लिए इसे हम ढक कर पका लेते हैं ताकि हमारे मसाले हैं वो अच्छे से पक जाए। तो मैंने इसे ढक दिया था। ढकने के बाद दो मिनट के बाद बीच में मैंने एक दो बार चलाया भी है और ये देखिए जो हमारे मसाले हैं ना वो अच्छे से पक गए हैं। और ये आप देख सकते हैं कितने अच्छे से जो कढ़ाई पैन छोड़ रहा है। मैंने तेल बहुत कम ही डाला था। जब हमारे मसाले पक जाएंगे ना तो इसमें हम पानी डाल लेंगे। तो जितना आपको ग्रेवी थोड़ी पतली रखनी है चाहे गाढ़ी रखनी है उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर डेढ़ कप के करीब पानी डाला है और ये थोड़ी सी मुझे कम लग रही है तो मैंने थोड़ा सा और इसमें पानी ऐड किया है और इसमें एक उबाल आने देंगे। तो जब हमारे ग्रेवी में एक उबाल आ जाएगी तो मैं इसमें डाल दूँगी जो स्टफ्ड किया हुआ आलू है, हमारा शाही आलू, उसे हम इसमें डाल लेंगे और इसे भी हम पका लेंगे। आपको लग रहा होगा ना कि पनीर डाला हुआ है तो ये निकल जाएगी ग्रेवी में से, ग्रेवी में, तो बिल्कुल नहीं फ्रेंड्स, ये बिल्कुल भी जो स्टफिंग है वो नहीं निकलेगी। बहुत अच्छे से हमने भर कर इसे डाला है। और मैं इसमें मैं साथ में ही डाल दे रही हूँ एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी और साथ में मैं इसमें डाल दे रही हूँ थोड़ा सा धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ। इसमें हमारे आलू भी अच्छे से पके हुए थे, मसाले भी अच्छे से पके हुए हैं, तो हमें बहुत ज़्यादा आलू को और नहीं पकाना है। बस हम धनिया और कसूरी मेथी मैंने इसमें ऐड किया है और साथ में ही मैं यहाँ पर ऐड करूँगी गरम मसाला। तो मैंने एक छोटा चम्मच गरम मसाला लिया है, जिसे भी हम डाल लेंगे और अच्छे से बस मिक्स कर लेंगे और इसे हम एक से दो मिनट के लिए ढककर इसे पका लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि आलू हमारी पकी हुई थी, मसाले हमारे पके हुए थे। और एक से दो मिनट के बाद आप देख सकते हैं जो हमारा आलू में जो हमने फीलिंग भरा है पनीर का, वो कितने अच्छे से भरा हुआ है, बिल्कुल भी नहीं निकला था। और ये हमारा शाही बनारसी आलू दम की सब्ज़ी बनकर रेडी है। तो बस इसे गर्मा गर्म आप इसे पराठे के साथ, पूड़ी के साथ, चाहे आप चावल के साथ इंजॉय कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मैंने इसे ढककर पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ दिया था। पाँच मिनट के बाद मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ कितनी अच्छी हमारी ये सब्ज़ी बनी थी ना फ्रेंड्स, कि मैं बता नहीं सकती हूँ, बहुत ही टेस्टी ये बनती है। तो अगर आपको भी हमारी ये आज की शाही सब्ज़ी की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप सभी को सबसे पहले मिल सके। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की न्यू और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के साथ।